इन दिनों बाज़ार में जामुन आ रहे हैं खूब सारे तो हमने सोचा कुछ एक रेसिपी को ट्राई किया जाए। दो रेसिपी ट्राई की जो बिल्कुल चिल्ड रेसिपी है, आपको खा कर के मज़ा आ जाएगा। तो नमस्कार फ्रेंड्स, प्रतिभास tasty kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो यहाँ पर मैंने लगभग 250 ग्राम जामुन लिए हैं। आप वो जामुन भी ले सकते हो जो कई बार खाने के बाद में बच जाते हैं ना, कोई नहीं खाता है, आप उनको लीजिए, उसमें डालिए थोड़ा सा शक्कर। 250 ग्राम में मैंने लगभग 50 ग्राम के आसपास ही शक्कर डाली, बहुत ज़्यादा शक्कर नहीं डाली है। और इसके बाद में इसको अच्छे से आप विस्कर से विस्क कर लीजिए, तो धीरे दबाते हुए कीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि जो हमारी गुठलियाँ हैं ना, वो अलग सी हो जाएँगी और उनका जो गूदा है वो अलग हो जाए। उसके बाद इसमें डाल लीजिए पानी। इसको मैं तीन तरीके से बताऊँगी, आप चाहें तो विस्कर से कंटिन्यू विस्क भी कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है कि अगर आपके पास विस्कर नहीं है तो आप जो हमारी मथनी होती है ना, दही चलाने वाली, लकड़ी वाली, उससे आप अच्छे से मथिए इसको, तो आपके बीज बिल्कुल अलग हो जाएँगे। तीसरा ऑप्शन है कि अगर आपके पास ब्लेंडर है तो आप इसमें ब्लेंडर चला दीजिए, आपके सारे गूदा अलग और गुठली अलग हो जाएगी। इसके बाद इसको एक चलनी में डाल लीजिए। चलनी में डालने के बाद में इसको अच्छे से चलाइए। चलाने के बाद में ऐसे छान लीजिए, छान यानी थोड़ा सा अच्छे से चलाते हुए छानिए, गूदा अलग हो जाएगा, गूदा गूदा और गुठली अलग हो जाएगी और जो आपका जूस है वो अलग नीचे आ जाएगा। इसमें बहुत कम गूदा बचता है, आप चाहें तो उस गूदे को गुठली निकाल करके खाने में यूज कर सकते हो। मैंने इसे थोड़ी देर के लिए ढक कर रख दिया था और इसके बाद में देखिए नीचे भी बहुत अच्छा गाढ़ा गाढ़ा जम जाता है। तो पहले मैं जमा रही हूँ पॉप्सिकल्स। पॉप्सिकल्स जमाने के लिए मैंने पॉप्सिकल मोल्ड लिया। दोस्तों मेरे एक पॉप्सिकल मोल्ड का ना जो कैप है वो गुम गया है, मैं इसको दूसरे तरीके से करूँगी। तो यहाँ पर देखिए पॉप्सिकल मोल्ड में आप डाल दीजिए सारे जो हमारा मटेरियल है ना जामुन का, वो डाल दीजिए। इसमें मैंने नमक कुछ नहीं डाला है, आप चाहें तो नमक काली मिर्च ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसके कैप को लगा दीजिए। मेरा एक कैप गुम गया है तो मैंने यहाँ पर क्या किया है देखिए, मैंने यहाँ पर एक लिया है सिल्वर फॉइल का टुकड़ा, उसको इस तरह से लगा दीजिए और इसके ऊपर जो आइसक्रीम स्टिक होती है ना, आप वो लगा सकते हो, कोई घर में चम्मच है वो लगा सकते हो। इस तरह से इसको लगा दीजिए। ये बहुत बढ़िया सी जम के निकलती है ना, खाने में मज़ा आ जाता है। अब क्या हुआ, हमारी ये जम गई है, ओवरनाइट मैंने रख दिया था। इसको एक बाउल लीजिए, पानी उसमें डालिए और इसके बाद में जो हमारे पॉप्सिकल्स जमकर तैयार हुए ना, उनको लगभग आप पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उससे क्या होगा कि जो पॉप्सिकल्स हैं ना, वो अंदर से अपने आप ढीले हो जाएँगे और आराम से निकल ये देखिए शानदार सा पॉप्सिकल निकल कर सामने आ गया है और जब आप इसको खाएँगे ना तो हंड्रेड परसेंट आप मेरी तारीफ़ करेंगे। तो ये लीजिए, दोनों पॉप्सिकल हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। ये मैंने प्लेट में इनको सर्व किया है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा शुगर को स्प्रिंकल कर रही हूँ, बड़ा अच्छा आता है जब खाते हैं ना और कर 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 बोलता है। तो ये लीजिए, हाजिर है पॉप्सिकल्स, इंजॉय कीजिए।
नेक्स्ट आते हैं जामुन शॉट बनाने के लिए। जामुन शॉट बनाने के लिए वो जो हमारा जूस रखा हुआ है जामुन का, वो हमने लिया है। छोटे छोटे शॉट के ग्लासेस लिए हैं, उनमें डालिए आइस। आइस डालने के बाद में जामुन का जो जूस था वो इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद में ऊपर तक फिल कीजिए और फिर इसमें आप लगा दीजिए एक एक पुदीने की पत्ती। इतना मज़ा आया ना इसको पीने में कि मैं आपके साथ शेयर किए बिना रह ही नहीं पाई। आप चाहें तो ओवरनाइट इस जामुन के जूस को फ्रिज में रखकर भी सर्व कर सकते हैं, बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। तो आप इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Enjoy your day, thank you.